Hello dear student, online study Mantra के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। और आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूं दोस्तों वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, क्योंकि एसबीआई ने, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने काफ़ी ज़्यादा नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पर निकाली हैं। टोटल जो नंबर ऑफ वैकेंसी है वो अड़तीस सौ पचास हैं दोस्तों। और सबसे बड़ी बात है कि इन वैकेंसी के लिए आपका कोई भी रिटन एग्जामिनेशन नहीं होगा, सीधा इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू के बाद में आपकी ज्वाइनिंग होगी। और वो पूरी प्रक्रिया कैसे होगी मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा दोस्तों। इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, लास्ट तक देखोगे तो पूरी की पूरी डिटेल मैं आपको बिल्कुल Official Website के साथ और official notification के साथ मैं यहाँ पर बताऊँगा आपको। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने जो वैकेंसी निकाली है अठतीस सौ पचास, उसके बारे में पूरी डिटेल यहाँ पर जाने हैं। तो स्टूडेंट, इस वैकेंसी का जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो आज से स्टार्ट हो गया है, यानी कि सत्ताईस जुलाई से लेकर के, और वो आपका चलता रहेगा सोलह अगस्त तक। तो इस एप्लीकेशन को आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो इन्हीं की Official Website के ऊपर, और इस वेबसाइट का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रहा हूं दोस्तों। और ये जो वैकेंसी है वो कौन-कौन भर सकता है, वो एलिजिबल इंडियन सिटीजन भर सकता है। और ये जो वैकेंसी है वो ऑफिसर स्केल की वैकेंसी है दोस्तों, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अंदर। और ये जो वैकेंसी है उसके अंदर जो सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं वो उन्हीं के सर्कल के अंदर उनकी अपॉइंटमेंट होगी, कहने का मतलब है। तो ये सर्कल बेस्ड ऑफिसर की रिक्रूटमेंट है दोस्तों, गोल्डन चांस है आप लोगों के लिए। इसके लिए भी तैयारी स्टार्ट कर दीजिए हमारे ही चैनल Online Study Mantra से। तो स्टार्ट करते हैं नोटिफिकेशन को। तो वैकेंसी की डिटेल हमने यहाँ पर बता रखी है दोस्तों। ये जो वैकेंसी है वो अहमदाबाद, बेंगलोर, भोपाल, चेन्नई, हैदराबाद, जयपुर और महाराष्ट्र इन्हीं के सर्कल के अंदर है। और टोटल जो है वो अठतीस सौ पचास, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था। और आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, वीडियो को पॉज करके पूरी आपके एरिया के अकॉर्डिंग वैकेंसी को जान सकते हो। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहले एकेडमिक क्वालिफिकेशन के बारे में पढ़ते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले आपको चाहिए होगी उसके अंदर कोई भी बीए यानी कि बैचलर डिग्री, और वो भी रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूशन से या कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट की यूनिवर्सिटी से। एज लिमिट है दोस्तों वो है एक अगस्त दो हज़ार बीस तक आपकी कैलकुलेट होगी, यानी कि आपकी जो एज है वो थर्टी ईयर होनी चाहिए। और आप दो आठ उन्नीस सौ नब्बे से पहले का बॉर्न नहीं होना चाहिए, आपको आपका जन्म नहीं होना चाहिए। एक्सपीरियंस आपको मिनिमम दो साल का एक्सपीरियंस चाहिएगा, और वो भी एज एन ऑफिसर कोई भी शेड्यूल कमर्शियल बैंक के अंदर या कोई भी आरआरबी यानी कि रीजनल रूरल बैंक के अंदर आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए। और लोकल लैंग्वेज की बात करते हैं दोस्तों, आपके पास टेंथ या प्लस टू की जो स्टैंडर्ड मार्कशीट है उसके अंदर एविडेंस भी होना चाहिए, प्रूफ होना चाहिए कि आपकी जो लोकल लैंग्वेज है उसके अंदर थी, यानी कि चाहे वो टेंथ के अंदर हो चाहे वो प्लस टू के अंदर हो, आपका एक हिंदी या इंग्लिश या कोई भी आपकी लोकल लैंग्वेज है वो आपका एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट होना चाहिए आपकी टेंथ या प्लस टू की मार्कशीट के ऊपर, ये मैंडेटरी है। अब बात करते हैं student relaxation in upper age limit के अंदर। तो कैटेगरी वाइज मैंने यहाँ पर दे रखा है, एससी या एसटी के लिए पाँच साल का एज रिलैक्सेशन दिया हुआ है और बैकवर्ड क्लास के लिए तीन साल का, और जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं एससी एसटी में हो, ओबीसी में हो या जनरल या ईडब्ल्यूएस के अंदर हो, उनके अंदर 15 साल, 13 साल और 10 साल साइमल्टेनियसली दिया हुआ है, वो आप पढ़ सकते हो। उसके बाद में जो एक्स सर्विसमैन है या commission officer including emergency commission officer यानी कि ई सी ओज बोलते हैं, या कोई भी इनमें से आप पढ़ सकते हो, उनके लिए भी 5 साल का एज रिलैक्सेशन दिया हुआ है। जैसे कि आपको 30 ईयर का पहले जो लास्ट जो एज लिमिट दी हुई थी उनके अंदर इन एज रिलैक्सेशन को आप जोड़ सकते हो अगर आप इन कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो। जनरल को कोई भी एज रिलैक्सेशन नहीं है। सिलेक्शन प्रोसीजर के ऊपर बात करते हैं हम। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था, कोई भी रिटन एग्जामिनेशन कंडक्ट नहीं होगा। वैसे तो इन्होंने बता रखा है कि बैंक रिजर्व करता है एक राइट अपने तरफ की वो रिटन एग्जामिनेशन को कंडक्ट करवाए, लेकिन यहाँ पर आपके सिर्फ डॉक्यूमेंट देख के, आपकी क्वालिफिकेशन देख के, आपके परसेंटेज देख के, आपकी क्वालिटी देख के आपको एक इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। उस इंटरव्यू में अगर आप शॉर्ट लिस्टेड हो जाते हैं उसके बाद में आपको अपना जो रीजनल एरिया है वो दे दिया जाएगा, आपको जो जॉब है वो प्रोवाइड करवा दी जाएगी। मेरिट लिस्ट उसके अंदर लगेगी। और मेरिट लिस्ट की बात करते हैं अभी, जो मेरिट लिस्ट है सिलेक्शन के लिए वो भी एक डिसेंडिंग ऑर्डर के अंदर बेसिस ऑफ स्कोर, जो आपने इंटरव्यू के अंदर सिर्फ और सिर्फ इंटरव्यू के अंदर जो आपका स्कोर है, और वो भी स्टेट वाइज रहेगा, कैटेगरी वाइज रहेगा, और उस हिसाब से एक कट ऑफ मार्क्स लिस्ट तैयार होगी। और उस कट ऑफ के अंदर अगर आपका मेरिट लिस्ट के अंदर सिलेक्शन होता है तो आप फाइनल सिलेक्शन के लिए रेडी हो, और आपका मेरिट के अंदर अगर आपका नाम आ जाता है तो आप उस जॉब के लिए बिल्कुल परफेक्ट हो, फुलफिल हो। और अब बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की, जो कि नॉन रिफंडेबल है। एस सी, एस टी या पी डब्ल्यू के लिए वो कोई भी फीस नहीं है, लेकिन जनरल ई डब्ल्यू एस या ओ बी सी यानी कि अदर बैकवर्ड क्लास के लिए साढ़े सात सौ रुपये फ़ीस रखी गई है दोस्तों। और ये जो फीस जो भी आपसे ले रहे हैं वो आपकी नॉट रिफंडेबल है, ये चीज़ ध्यान रखना, इन्होंने पहले ही मेंशन किया हुआ है। सारा का सारा प्रोसेस ऑनलाइन है। अप्लाई कैसे करना है बात करते हैं। ये आपकी आज से एप्लीकेशन, ऑनलाइन एप्लीकेशन अब वो स्टार्ट हो गए हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है और यहाँ पर भी मैं लिंक दे रहा हूँ। और ये जो लास्ट जो डेट है वो 16 अगस्त 2020 तक रहेगी। उसके बाद में कोई भी आपकी एप्लीकेशन अब एक्सेप्ट नहीं की जाएगी और दूसरा मोड भी एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, यानी कि सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन रहेगी दोस्तों। ऑफलाइन कोई भी इसके अंदर अप्लाई नहीं कर सकता है। यानी कि जो pre request for applying online, उसके अंदर एक चीज़ ध्यान रखना दोस्तों, आपका एक वैलिड ईमेल आईडी और एक मोबाइल नंबर ज़रूरी रहेगा, और ताकि उसको एक्टिव रखना है आपको जब तक आपका रिजल्ट डिक्लेयर ना हो जाए, क्योंकि आपको लगातार ईमेल और एसएमएस के द्वारा जो आपके कॉल लेटर्स हैं या कोई भी रिक्वायरमेंट है, ज़रूरी रिक्वायरमेंट है, आपसे पूछी जा सकती है या आपको डिटेल वहाँ पर भेजी जा सकती है। उसके लिए आपको एक बिल्कुल यूनिक आपका ईमेल आईडी जो एक्टिव हो या मोबाइल नंबर जो भी आप एक्टिव रखोगे वो उसको आपको लास्ट एंड रिजल्ट तक कम्प्लीटली केप्ट रखना होगा अपने पास। और गाइडलाइन है ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करने के लिए, वो भी बहुत सी स्ट्रिक्टनेस दी गई है दोस्तों। अगर आपको पूरी गाइडलाइन देखनी है तो मैं नेक्स्ट वीडियो उसके ऊपर बनाऊंगा, उसके लिए आपको कमेंट बॉक्स के अंदर अपनी राय देनी पड़ेगी। अगर आपको वो पूरी की पूरी प्रोसेस आपको चेक करनी है कि हाउ टू अप्लाई, आप इस जो एग्ज़ाम के लिए कैसे फॉर्म फिल कर सकते हो, कैसे फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, आपको पासपोर्ट साइज फ़ोटो, उसका साइज़ कैसा होना चाहिए, सिग्नेचर कैसा होना चाहिए, या फॉर्म को कैसे अप्लाई करना चाहिए, उसके लिए मैं आपके लिए एक अलग से वीडियो बना के दूंगा। फ़िलहाल उसके ऊपर बात नहीं करेंगे। और उनका एक इन्होंने टेलीफोन नंबर भी दिया हुआ है और उनके ऊपर आप 11 से लेकर 4 बजे तक वर्किंग डेज के अंदर बात कर सकते हो, एडमिशन की रिसिप्ट के रिगार्डिंग, कॉल लेटर के रिगार्डिंग और कोई भी आपकी क्वेरी हो उनके रिगार्डिंग आप उनसे बात कर सकते हो। और जैसा कि मैंने आपको बताया दोस्तों, वहाँ पर आपको बिल्कुल मेंशन करना पड़ेगा कि recruitment of circle based officer in State Bank of India 2020, और अगर आप ईमेल डाल रहे हो तो उसके अंदर आपका सब्जेक्ट ये रहेगा, क्योंकि जो इनकी जो आ, मेल है, मेल एड्रेस है, उनके अंदर काफ़ी सारे मेल्स वगैरह आते रहते हैं, तो उनको कंफर्म नहीं होगा कि आप किस रिगार्डिंग वहाँ पर मेल डाल रहे हो। तो स्टूडेंट, मैं इनकी मेल आईडी भी आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर यहाँ पर प्रोवाइड करवा रहा हूँ। अगर आपको कोई भी रिगार्डिंग इसके नॉलेज चाहिए तो आप मेल से नॉलेज ले सकते हो। अब तो बात करते हैं दोस्तों, अब आपके डॉक्यूमेंट कौन कौन से अपलोड होंगे। तो सबसे पहले आपकी फ़ोटोग्राफ, सिग्नेचर और एक आईडी प्रूफ, वो भी पीडीएफ फॉर्म के अंदर, एक डेट ऑफ बर्थ जैसे कि टेंथ होगी वो भी पीडीएफ फॉर्म के अंदर। आपका एक ब्रीफ रिज्यूम लगेगा जिसके अंदर काफ़ी सारी एजुकेशनल, प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस जो भी है उसकी जो पीडीएफ भी वहाँ पर लगेगी। अगर आपको इसका फॉर्मेट चाहिए तो आप डायरेक्टली यहाँ से ले सकते हो। जैसे कि मैं आपको बताऊंगा कि मैं जो वीडियो बनाने जा रहा हूँ हाउ टू अप्लाई, उसके डिस्क्रिप्शन के अंदर भी मैं आपको एक प्रॉपर रिज्यूम का फॉर्मेट आपको दूंगा। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जिसके अंदर मार्कशीट हो या डिग्री या सर्टिफिकेट हो वो भी आपका पीडीएफ फॉर्म के अंदर चाहिएगा। और अगर आपकी जो प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट है, जैसे कि आपने एमबीए कर रखा हो, सीए कर रखा हो, सीएफए हो या आईएसडब्ल्यू हो या कोई प्रकार की जो प्रोफेशनल डिग्री आपके पास हो उसका भी आपको पीडीएफ के अंदर चाहिएगा। और आपके पास कोई भी सर्टिफिकेट है जे ए आई आई बी या सी ए आई आई बी का तो भी आप लगा सकते हो। आपके पास अगर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, मैंडेटरी है दोस्तों, दो साल का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, कोई भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट जो फाइनेंशियल रिलेटेड हो, चाहे कोई भी बैंक से, उन पे उनका जो एक्सपीरियंस है वही चलेगा और कोई एक्सपीरियंस नहीं चलेगा। और एक फॉर्म नंबर 16 जो नोटिफिकेशन आई है उसके अंदर फॉर्म नंबर 16 है दोस्तों, उसके अंदर आपकी सैलरी स्लिप भी पीडीएफ के अंदर लगानी है दोस्तों। और टेंथ या प्लस टू की आपको मार्कशीट भी लगानी पड़ेगी, जिसके पास आपका जो स्टडी का एविडेंस जो है उसका रहेगा कि आपकी जो लोकल लैंग्वेज है वो आपकी एक्यूरेट है या नहीं है, यानी कि आपने टेंथ और प्लस टू के अंदर आपकी जो लोकल लैंग्वेज उसका एक सब्जेक्ट पर्टिकुलर आपके पास है या नहीं। और उसके बाद में बात करते हैं दोस्तों, जैसे आपने फॉर्म भर दिया, फॉर्म भरने के बाद आपके कॉल लेटर की बारी आएगी। कॉल लेटर आपको कैसे डाउनलोड करना है, मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको कॉल लेटर के लिए एक सिंपल सा लिंक जो मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया हुआ है, जैसे ही कॉल लेटर का लिंक आएगा इस वीडियो को आप क्लिक करके दोबारा देखना, उसके डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा दोस्तों। उस लिंक को क्लिक करके आपके पास जो रजिस्ट्रेशन नंबर होगा, जब आप रजिस्ट्रेशन करोगे उसके टाइम रजिस्ट्रेशन नंबर आएगा आपके पास और एक पासवर्ड आएगा जो कि डेट ऑफ बर्थ होगी आपकी, वो डाल करके आप उसकी सॉफ्ट कॉपी प्रिंट है वो निकाल सकते हो हार्ड कॉपी में। और दूसरी बात इन्होंने स्पष्ट लिख रखी है बोल्ड लेटर के अंदर कि कोई भी हार्ड कॉपी आपको भेजी नहीं जाएगी कोई भी पोस्ट के द्वारा। तो स्टूडेंट आपको कोई वेट नहीं करना है, आपको लगातार मेरे साथ बने रहना है। चैनल को SBI कर लीजिए और BELL ICON का बटन ज़रूर दबा दीजिए, ताकि जैसे ही जो कॉल लेटर्स हैं यहाँ पर एसबीआई के जैसे ही डाउनलोड होने स्टार्ट होंगे, मैं उसके ऊपर भी एक नई वीडियो बनाऊंगा कि आपको कैसे डाउनलोड करना है, ताकि उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और जैसे ही आपको नोटिफिकेशन मिलेगी, और कब मिलेगी वो, तब मिलेगी जब आपने मेरा चैनल SBI किया होगा। तो दोस्तों देर मत कीजिए, SBI कर लीजिए, कहीं ऐसा ना हो कि आपने फॉर्म भी अप्लाई कर दिया हो और उसके बावजूद भी आपको ई कॉल लेटर्स है वो उसकी नोटिफिकेशन ना मिले, आप अपने काम में ऐसे व्यस्त हो जाओ कि आपको जो वैकेंसी है वो भी छूट जाए, जो गोल्डन चांस यहाँ पर आया हुआ है, क्योंकि ये गोल्डन चांस पहली बार आया हुआ है जहाँ पर सिर्फ दो साल का एक्सपीरियंस मांगा हुआ है और सिर्फ और सिर्फ विदाउट एनी रिटर्न एग्जाम के सिर्फ और सिर्फ इंटरव्यू बेस पे आपका सिलेक्शन होने जा रहा है। और यहाँ पर दोस्तों जो वेरिफिकेशन है वो भी बायोमेट्रिक रहेगा, यानी कि आपकी फ़ोटो और थंब इंप्रेशन वहाँ पर कैप्चर होंगे, वो भी डिजिटल फॉर्मेट के अंदर। बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन के लिए कैंडिडेट की, जो कैंडिडेट इंटरव्यू या सिलेक्शन या ज्वाइनिंग होने के लिए आएगा, वो तीनों प्रोसेस के अंदर, यानी कि वो कैंडिडेट सेम रहना चाहिए, उसका करेक्ट थंब इंप्रेशन होना चाहिए। यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम्स भी दी रहती है कि कई बार स्टूडेंट्स है मेहंदी या इंक या कोई भी केमिकल, कोई भी एक्सटर्नल जो मटेरियल है या मैटर है, कोई भी आपको अप्लाई नहीं करना है अपने हैंड्स के ऊपर या अपनी फिंगर्स के ऊपर। अगर यहाँ ऐसा आप करते हो तो आपके ऊपर लीगल एक्शन जो हो सकते हैं, इसलिए वो चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट है लेडीज़ के लिए भी, जैसे कि मेहंदी लगाती हैं उनके लिए भी, और वो चीज़ें नहीं लगानी है आपको, बिल्कुल फ्रेश और नीट एंड क्लीन हाथ हैंड से आपको इंटरव्यू के टाइम या सिलेक्शन या ज्वाइनिंग तीनों के टाइम ये चीज़ें ध्यान रखनी है दोस्तों। और thank you for watching my video. Online Study Mantra की इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। आप संदीप कुमार को सुन रहे थे और मेरा चैनल प्लीज़ स्टूडेंट SBI कर दीजिए अगर ऐसी ही कोई नोटिफिकेशन, चाहे वो कैरियर रिलेटेड हो, चाहे वो आपकी जॉब के रिलेटेड हो, चाहे नई वैकेंसी के रिलेटेड हो, चाहे आपका एजुकेशन रिलेटेड हो, चाहे आपके जो Current Affairs है उन्हीं के रिलेटेड हो, चाहे वो आपका इंटरव्यू के रिलेटेड हो, आपको इंटरव्यू कैसे कंडक्ट करना है, किस किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उसकी भी वीडियो मैं आपके सामने लेकर आऊँगा। एक नहीं लगातार वीडियो आपके सामने लेकर आऊँगा जब तक कि एग्जाम आपका हो नहीं जाता, इंटरव्यू आपका हो नहीं जाता। तब तक के लिए मेरे साथ बने रहिए Online Study Mantra चैनल के साथ और प्लीज़ चैनल को SBI कर दीजिए, बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलना। और ये हमारे कुछ लिंक्स दिए हुए हैं, इन पर जाकर के आप फॉलो कर सकते हो हमें, और व्हाट्सअप चैनल भी है, ग्रुप से भी जुड़ सकते हो। Thank you, thank you for watching, best of luck.